दोस्तों, अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दबाइए इस बेल के आइकन को, जिससे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए।
हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं Gmail के undo send फीचर के बारे में। दोस्तों, अगर आप व्हाट्सएप पे किसी को मैसेज सेंड करते हैं और सेंड करने के बाद अगर आपको रियलाइज हो रहा है कि वो मैसेज उसे सेंड नहीं करना चाहिए, तो आप व्हाट्सएप में उस मैसेज को डिलीट कर सकते हैं, जिससे सामने वाला आपके मैसेज को नहीं पढ़ पाएगा। आपको बता दूं कि सेम वैसा ही फीचर गूगल के जीमेल यूजर्स के लिए ऐड कर दिया गया है। अगर आप किसी को मेल सेंड करते हैं, सेंड करने के बाद अगर आपको रियलाइज़ हो रहा है कि वो मेल उसे सेंड नहीं होना चाहिए, तो आप undo send फीचर की मदद से उस मैसेज को हटा सकते हैं, जिससे सामने वाला आपके उस मेल को नहीं पढ़ पाएगा। इस फीचर को दिखाने के लिए सबसे पहले मैं आपको कुछ ज़रूरी चीज़ें मैं बता दूं। ये फीचर का 8.7 वर्जन रोल आउट कर दिया गया है, जिसकी मदद से भेजा हुआ ईमेल वापस लिया जा सकता है। कि ये फीचर बिल्कुल डेस्कटॉप वर्जन की तरह ही काम करेगा। इस फीचर का इस्तेमाल करने के लिए आप गूगल के प्ले स्टोर में जाकर Gmail को अपडेट करना होगा। अगर आपका Gmail अपडेट है तो आपको ये अपडेट दिखाई देगा, जहां आप सेंडिंग के अलावा ईमेल को Cancel करने का भी विकल्प मिल जाएगा। ये ऑप्शन अंडू के नाम से दिखाई देगा। दोस्तों, कुछ और भी जानकारी मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले Gmail ने कॉन्फिडेंशियल मोड फीचर जारी किया था, जिसकी मदद से आप अपने मेल की एक्सपायरी डेट से लेकर पासवर्ड तक सेट कर सकते थे। यानी अगर इसको आसान भाषा में समझाऊं तो आपका भेजा हुआ मेल एक तय सीमा के बाद खत्म हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको एक लाइव मेल सेंड करके और उसे अंडू करके बताता हूं कि ये कैसे वर्क करेगा। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना Gmail आईडी ओपन किया हुआ है। ये अभी फ़िलहाल मैंने अपडेट नहीं किया है, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड कॉर्नर पे मुझे एक अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। ये बता रहा है कि आप अपने Gmail को अपडेट कर सकते हैं। अपडेट करने के बाद दोस्तों ये सारे फीचर्स जो जिसके बारे में मैंने आपको बताया ये मुझे प्रोवाइड करेगा। अब मैं आपको एक मेल आईडी से दूसरे मेल आईडी पे एक मेल सेंड करूंगा। मेल सेंड करने के बाद मैं उसे अंडू करके फीचर के बारे में आपको बताता हूं। दोस्तों, Gmail का मेरा ये आईडी आप देख सकते हैं पूरी तरीके से अपडेटेड है। आप यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट लुक देख सकते हैं। अब मैं आपको एक मेल सेंड करके दिखाता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। मैंने यहाँ पे एक मैसेज कंपोज कर दिया है। कंपोज करने के बाद सेंड करने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे Cancel का ऑप्शन आ रहा है और साथ में अंडू का ऑप्शन आ रहा है। अगर मैं इसको अंडू करता हूँ तो ये मैसेज अब सेंड नहीं होगा, ये अनक्रिएट मैसेज में आ चुका है। इसी तरीके से मुझे और भी अगर कुछ मैसेज में लिखना है तो मैं और भी कुछ लिख के मैसेज सेंड कर सकता हूँ। सेंड करते हैं यहाँ पे Cancel और फिर से अंडू का ऑप्शन आ जाएगा। अगर मैं Cancel करता हूँ तो ऑटोमेटिकली मैसेज Cancel हो सकता है। तो दोस्तों, ये जस्ट एक छोटा सा फीचर गूगल ने अपने यूजर्स के लिए दिया हुआ है। तो दोस्तों, जस्ट इन्फॉर्मेशन था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।